मरीजों को अस्पताल ले जाने के लिए 24 घंटे ड्यूटी पर तैनात एंबुलेंस के चालकों को वेतन का भुगतान न होने से पिछले छह माह से उनके परिवारों पर आर्थिक संकट खड़ा हो गया है। कई बार मानदेय भुगतान की मांग की जा चुकी है, लेकिन इस पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है। इसी बीच जिले में 102 एंबुलेंस के छिहत्तर चालक ड्यूटी कर रहे हैं और ये चालक पिछले छह माह से अपने परिश्रमिक का इंतजार कर रहे हैं।
गंभीर बीमारी से पीड़ित और आपातकालीन स्थितियों में गर्भवती महिलाओं को एंबुलेंस सेवाएं प्रदान की जाती है। इसके लिए एंबुलेंस चालकों को हर समय सतर्क रहना होगा। पहले एंबुलेंस चालकों की नियुक्ति एनआरएचएम से होती थी, लेकिन पिछले तीन साल से निजी कंपनी के माध्यम से चालकों की नियुक्ति अनुबंध के आधार पर की जा रही है। दिलचस्प बात यह है कि एंबुलेंस चालकों को प्रति माह तेरह हजार पाँच सौ रुपये का भुगतान किया जाता है, जिसमें से नौ हजार रुपये पीएफ और अन्य योजनाओं के तहत परिश्रमिक की कटौती के बाद चालक के खाते में जमा किए जाते हैं। परिश्रमिक कम होने के कारण वाहन चालक पहले से ही आर्थिक तंगी का सामना कर रहे हैं। ऐसे में पिछले छह महीने यानी मार्च 2022 से अब तक का उनका परिश्रमिक नहीं मिला है। इससे वाहन चालकों के परिवार पर आर्थिक संकट आ गया है।
बॉस ने मीटिंग बुलाई।
बार बार उठो बैठो।
तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है। बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। कॉल और विजिट करें www.pilesfistulacure.com।